असहज घर वापसी, डर और साहस की कहानी। दो हफ्ते की शांतिपूर्ण छुट्टी के बाद घर लौटते समय कोनी का दिल उम्मीद से तेज धड़क रहा था। जैसे जैसे टैक्सी दिन के ढलते उजाले में आगे बढ़ी, उसके आसपास की हर चीज जानी पहचानी लग रही थी, फिर भी उसके अंदर कुछ बेचैनी से हिल रहा था। उसका घर एक शांत खाड़ी के किनारे पर था, जो शहर की हलचल से अलग था। यह हमेशा की तरह साफ सुथरा और स्वागत करने वाला लग रहा था, लेकिन एक अजीब सा डर उसे घेर रहा था। जैसे ही वह टैक्सी से बाहर निकली, उसने अपनी पकड़ और मजबूत कर ली। शांत घर में प्रवेश करने पर भी बेचैनी बनी रही। यह एक ऐसा सन्नाटा था जो अप्राकृतिक, लगभग दमनकारी लग रहा था, जैसे कि घर खुद ही अपनी सांस रोक रहा हो। कोनी ने इसे खारिज कर दिया, अपनी चिंता को इस तथ्य के लिए जिम्मेदार ठहराया कि वह अकेली थी और उसका पति टॉम आधी रात तक घर नहीं आएगा। फिर भी एक चुभने वाली अनुभूति ने उसे बताया कि कुछ ठीक नहीं है। वह रसोई में चली गई, परिचित दिनचर्या में व्यस्त होकर अजीब भावनाओं को दूर करने की कोशिश कर रही थी। रेफ्रिजरेटर की गुनगुनाहट और नल से बहते पानी की आवाज़ ने कुछ आराम दिया, लेकिन यह उसके डर को दूर करने के लिए पर्याप्त नहीं था। घर परिचित होते हुए भी अजीब लग रहा था, जैसे उसकी अनुपस्थिति में उसमें अशांति फैल गई हो। कोनी की नज़र बाहर बगीचे में चली गई, जहां शाम की आखिरी रोशनी खाड़ी पर एक हल्की सी चमक बिखेर रही थी। सब कुछ शांत और निर्मल लग रहा था, लेकिन हवा में तनाव था। जब वह बगीचे में खड़ी थी, तो उसने गैरेज के पास एक हलचल देखी, कुछ सूक्ष्म, जिसे वह किसी और दिन अनदेखा कर सकती थी। और फिर भी उसकी सहज प्रवृत्ति तेज हो गई। वह घर के करीब चली गई, उसकी बेचैनी बढ़ती जा रही थी। वापस अंदर आकर कोनी ने अपने पड़ोसी श्रीमती विंस्टन को कुछ साथ और आश्वासन के लिए बुलाकर खुद को शांत करने की कोशिश की, लेकिन सांत्वना के बजाय श्रीमती विंस्टन की खबर ने उसे सिहरन पैदा कर दी। जब वह घर से बाहर थी, तब पड़ोस में कई चोरियां हुई थीं। लोगों के घरों में लूटपाट की गई थी और एक बुजुर्ग व्यक्ति पर तब क्रूर हमला किया गया था जब वह अपराधियों से टकरा गया था। कोनी की धड़कनें तेज हो गईं जब उसे एहसास हुआ उसका घर खाली, असुरक्षित, एकदम सही लक्ष्य था। डर की एक झलक आतंक की लहर में बदल गई जब कोनी ने सूक्ष्म संकेतों को याद किया, टूटी हुई खिड़की, किसी की निगरानी का एहसास।
पीछे का दरवाज़ा जो पूरी तरह से बंद नहीं था। सब कुछ ठीक हो गया। कोई उसके घर का इस्तेमाल कर रहा था, छाया में छिपकर, और अब वह अकेली नहीं थी। शांत रहने के लिए बेताब, वह अपने डर का सामना करने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर ऊपर की ओर बढ़ी। जैसे ही वह बेडरूम में दाखिल हुई, उसकी सांस उसके गले में अटक गई। वहाँ फर्श पर चोरी के सामान से भरा एक बैग था, कैमरे, गहने, घड़ियां, चोरी की गई लूट जो श्रीमती विंस्टन ने बताई थी। उसका घर अपराधियों के लिए एक पनाहगाह बन गया था और अब उन्हें पता चल जाएगा कि उसने उनका रहस्य खोज लिया है। अचानक उसने सीढ़ियों की हल्की चरमराहट सुनी। कोई घर के अंदर था, जानबूझकर हिल रहा था, उसे खोज रहा था। उसका दिल धड़कने लगा जब उसने महसूस किया कि घुसपैठिया सिर्फ एक चोर नहीं था, वह कोई ऐसा व्यक्ति था जो जानता था कि उसे मदद के लिए पुकारने से पहले उसे चुप कराना होगा। कोनी की जीवित रहने की प्रवृत्ति ने काम करना शुरू कर दिया। चुपचाप उसने अपनी चप्पलें उतारी और नीचे की ओर सरक गई। उसके मोजे वाले पैर फर्श पर बिना आवाज किए चल रहे थे। वह जानती थी कि उसे जल्दी से काम करना होगा। सामने का दरवाज़ा बंद था और वह उसे खोलकर आवाज करने का जोखिम नहीं उठा सकती थी। वह रात में भागी। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था और वह अंधेरे बगीचे से भाग रही थी। फिर उसने देखा, गैरेज के पास छिपी मोटरसाइकिल, उस आदमी की गाड़ी जो अब उसका शिकार कर रहा था। उसके दिमाग में एक अजीबोगरीब विचार कौन था। वह मोटरसाइकिल नहीं चला सकती थी, लेकिन वह इसे किसी और काम के लिए इस्तेमाल कर सकती थी। जल्दी से उसने ईंधन वाल्व ढूंढा और उसे खोला। गैसोलीन की गंध हवा में भर गई जब उसने अपनी जेब में माचिस की डिब्बी ढूंढी। कांपते हाथों से उसने माचिस जलाई और उसे लीक हो रहे ईंधन पर गिरा दिया। लपटें तुरंत भड़क उठीं, रात के आसमान में भूख से चढ़ती हुई। कोनी छाया में पीछे हट गई। उसकी सांस छोटी छोटी सांसों में आ रही थी क्योंकि आग तेज और ऊंची होती जा रही थी। घुसपैठिया घर से बाहर निकल गया। उसकी आकृति धधकती लपटों के बीच उभरी। आग बुझाने के अपने उन्मत्त प्रयास में उसे बहुत देर से एहसास हुआ कि उसका भागने का रास्ता खत्म हो गया है। आग ने पड़ोसियों, अग्निशामकों, पुलिस का ध्यान आकर्षित किया और घर के अंदर अभी भी लूट का माल होने के कारण उसके पास अपनी उपस्थिति को स्पष्ट करने का कोई तरीका नहीं था।
राहत और भय के मिश्रण से अभिभूत कोनी चुपचाप रो पड़ी। दुःस्वप्न समाप्त हो गया था, लेकिन रात भर उसे जकड़े रखने वाला डर अभी भी उससे चिपका हुआ था। जब मदद आखिरकार पहुँची तो दूर से सायरन की आवाज़ तेज हो गई। आग की लपटों में कोनी रात की सुरक्षा में खड़ी थी, यह जानते हुए कि उसने अपने डर का सामना किया है और मजबूती से उभरी है। पास आ रही कारों की रोशनी अंधेरे को चीर रही थी और जैसे ही दमकल की गाड़ियाँ उसके जलते हुए घर के पास पहुंचीं, कोनी को एहसास हुआ कि जिस आदमी ने उसे आतंकित किया था, वह खत्म हो चुका है। वह अब किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकता था। और हालाँकि उसका घर खो गया था, उसने एक बड़ी जीत हासिल की थी, उस डर पर काबू पा लिया था जो उसे खा जाने की कोशिश कर रहा था। उसने अपनी सहज प्रवृत्ति पर भरोसा करके और पीड़ित होने से इनकार करके खुद को बचा लिया था। जिस आग ने अपराध के सबूतों को जला दिया था, उसने उसके संदेह को भी जला दिया था। कोनी एक दुःस्वप्न के साथ घर लौटी थी, लेकिन अंत में उसने अपनी ताकत पाई। रात की हवा ठंडी और मीठी थी, और आने के बाद पहली बार कोनी को शांति का एहसास हुआ।